Hello everyone, तो देखिए यहाँ पे भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड की तरफ से कुछ वैकेंसीज निकाली गई हैं और ये चेन्नई यूनिट के लिए निकाली हैं और ये टेम्परेरी बेसिस पर यहाँ पे रहने वाली हैं। ठीक है दोस्तों, तो थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इनको किस चीज़ की रिक्वायरमेंट है। project engineer की इनको रिक्वायरमेंट है और trainee engineer की इनको रिक्वायरमेंट है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे देखिए project engineer इलेक्ट्रॉनिक्स में इन्होंने यहाँ पे पोस्ट निकाली है और project engineer की इन्होंने इलेक्ट्रॉनिक्स में सात पोस्टें यहाँ पे रखी हैं और project engineer मैकेनिकल में इन्होंने पाँच वैकेंसीज यहाँ पे निकाली हैं, जिसमें से इन्होंने जनरल कैटेगरी वालों के लिए छः वैकेंसीज रखी हैं, ओबीसी वालों के लिए दो, एससी के लिए दो, एसटी के लिए एक और ईडब्ल्यूएस के लिए एक रखी गई है। ठीक है, अगर आप project engineer की पोस्टें ये जो इन्होंने निकाली हैं इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो आपकी उम्र जो है वो बत्तीस साल तक होनी चाहिए। अगर आपकी उम्र बत्तीस साल तक है तो आप यहाँ पर project engineer की पोस्टें जो इन्होंने निकाली हैं इसमें अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको कम से कम दो साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करें तो देखिए यहाँ पे इन्होंने trainee engineer की भी पोस्टें निकाली है। trainee engineer इलेक्ट्रॉनिक्स में इन्होंने बारह वैकेंसीज निकाली हैं। trainee engineer मैकेनिकल में इन्होंने छः वैकेंसीज निकाली हैं। trainee engineer कंप्यूटर साइंस में इन्होंने तीन वैकेंसीज निकाली हैं और trainee engineer सिविल में इन्होंने एक वैकेंसी निकाली है, जिसमें से इन्होंने जनरल कैटेगरी वालों को नौ वैकेंसीज जनरल कैटेगरी वालों के लिए रखी हैं, ओबीसी के लिए छः वैकेंसीज रखी हैं, एससी के लिए तीन, एसटी के लिए दो और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी वालों के लिए दो वैकेंसीज यहाँ पे रखी हैं। तो अगर आप trainee engineer की ये जो इन्होंने पोस्टें निकाली है इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो आपकी जो उम्र है वो अट्ठाईस साल तक होनी चाहिए और कम से कम एक साल का आपका एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा यहाँ पे अगर मान लीजिए कि आपकी कोई कैटेगरी है, एससी कैटेगरी में आप आते हैं, एसटी कैटेगरी में आप आते हैं, तो आपको एज में यहाँ पे रिलैक्सेशन दिया जा रहा है, पाँच साल का आपको यहाँ पे रिलैक्सेशन मिलेगा। और अगर आप ओबीसी कैंडिडेट्स हैं, ओबीसी कैटेगरी आपकी है, तो आपको तीन साल तक यहाँ पे एज में रिलैक्सेशन मिलेगा। और इसके अलावा यहाँ पे देखिए इन्होंने proof of date of birth के लिए इन्होंने कहा है कि अगर आपके पास हायर सेकेंडरी का मतलब टेंथ का मार्क्स कार्ड रहता है या फिर कोई भी अदर वैलिड डॉक्यूमेंट्स आपके पास है तो उसको ये कंसिडर करेंगे as a proof of date of birth. ठीक है दोस्तों, थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर आप project engineer की पोस्ट के लिए सिलेक्ट होते हैं तो ये आपका तीन साल का रहना है, तीन साल का आपका जो पीरियड है वो तीन साल का रहेगा और ये एक साल का और एक्सटेंड हो सकता है, मैक्सिमम एक साल का और एक्सटेंड हो सकता है। और ये डिपेंड करेगा प्रोजेक्ट की रिक्वायरमेंट के ऊपर और इंडिविजुअल की परफॉर्मेंस के ऊपर, यानी कि आपकी परफॉर्मेंस क्या रहती है उस पर भी ये डिपेंड करेगा कि आपका एक साल का जो ये पीरियड है वो एक्सटेंड होना है या नहीं होना है।
तो अगर आप यहाँ पे project engineer की पोस्ट के लिए सेलेक्ट होते हैं तो आपको पहले साल चालीस हज़ार रुपया मिलेगा पर मंथ। दूसरा साल जब आपका स्टार्ट हो जाएगा तो पर मंथ आपको पैंतालीस हज़ार यानी फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ मिलेंगे। और जब आपका तीसरा साल स्टार्ट हो जाएगा तो आपको फिफ्टी थाउजेंड पर मंथ मिलेगा। और मान लीजिए कि एक साल आपका और एक्सटेंड हो गया तो आपको चौथे साल में fifty five thousand rupees per month यहाँ पे पे ऑफ दिया जाएगा। इसके अलावा अगर आप trainee engineer की पोस्ट के लिए सेलेक्ट होते हैं तो ये आपका दो साल का रहेगा। इनिशियली आपका जो दो साल का ये पीरियड रहना है, तो एक साल का ये और एक्सटेंड हो सकता है project engineer, project requirement के हिसाब से और आपकी परफॉर्मेंस के ऊपर एक साल का ये और एक्सटेंड हो सकता है मैक्सिमम, जिसमें से आपको फर्स्ट जो पहला साल आपका होगा उसमें आपको तीस हज़ार रुपया पर मंथ मिलेगा। जब दूसरा साल स्टार्ट हो जाएगा तो पैंतीस हज़ार रुपया पर मंथ मिलेगा। एंड इन द, अगर आपका मान लीजिए कि तीसरा साल भी एक्सटेंड हो जाता है तो आपको पर मंथ फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ यहाँ पे दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करें तो यहाँ पे देखिए कि ये जो आपको पे ऑफ मिलना है मंथली, इसके अलावा आपको बारह हज़ार रुपया सालाना भी यहाँ पे दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये यहाँ पे दिया जाएगा आपको आ, किसके लिए, आपको medical insurance premium, attire allowance, stitching charges, footwear allowances वगैरह, तो ये सब आपको बारह हज़ार रुपये पर मंथ दिया जाएगा। अब यहाँ पे देखिए इन, इन पोस्टों के लिए यहाँ पे क्वालिफिकेशन इन्होंने क्या रखी है, तो क्वालिफिकेशन रखी गई है यहाँ पे देखिए project engineer इलेक्ट्रॉनिक्स की पोस्ट के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपकी क्वालिफिकेशन या तो आपने बी, आप बी होना चाहिए या बी टेक होना चाहिए या B S C in electronics होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, या electronics and communication, electronics and telecommunication, telecommunication, communication, तो इन ये सब अगर आपकी क्वालिफिकेशन है तो यहाँ पे project engineer इलेक्ट्रॉनिक्स की पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। project engineer मैकेनिकल की पोस्ट के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपकी जो क्वालिफिकेशन है या तो बी किया होना चाहिए या बी टेक होना चाहिए या B S C in B S C engineering in mechanical होना चाहिए, तब जाके आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं ट्रेनिंग की पोस्ट के लिए आपके पास क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। जैसे कि यहाँ पे मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ, trainee engineer मैकेनिकल में अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो या तो आपके पास क्वालिफिकेशन बी होना चाहिए, बी टेक होना चाहिए या फिर B S C engineering in mechanical में किया होना चाहिए, तब जाके आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे देखिए trainee engineer सिविल के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो बी होना चाहिए, बी टेक होना चाहिए, B S C engineering in civil engineering होना चाहिए, तब जाके आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे इन्होंने परसेंटेज रखी है कि भाई कैंडिडेट्स को कम से कम 55% मार्क्स होने चाहिए और इससे ज़्यादा होंगे तो भी यहाँ पे चलेगा, लेकिन 55% मार्क्स तो होने ही होने चाहिए।
इसके अलावा इन्होंने कहा कि कैंडिडेट मस्ट पॉजेस, यानी कैंडिडेट्स को सारे सारे ईयर्स के सेमेस्टर, सारे सेमेस्टर के मार्क्स कार्ड होने चाहिए, डिग्री सर्टिफिकेट होनी चाहिए, ठीक है, जो भी वहाँ से मिलता है आपको, तो ये सारी चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हैं, कुछ और इंपॉर्टेंट देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए इन्होंने नोट में लिखा है कि जो आपका टीचिंग का, रिसर्च वर्क का एक्सपीरियंस जो है वो यहाँ पे कंसिडर नहीं किया जाएगा, वैलिड आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। और इसके अलावा इन्होंने कहा है कि वन ईयर अगर आपने अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग की है, आपने एक साल की ट्रेनिंग कंप्लीट की है कहीं से, will be considered as, तो इसको ये कंसिडर करेंगे एज ए एक्सपीरियंस के तौर पर, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे थोड़ा सा और नीचे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे लिखा है इन्होंने experience for project engineer and trainee engineer के लिए इन्होंने क्या-क्या एक्सपीरियंस किस में आपका होना चाहिए जो ये कंसिडर करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे आप पढ़ पढ़ सकते हैं इसको। देखिए मैकेनिकल के लिए आपके पास क्या-क्या एक्सपीरियंस होना चाहिए, किस किस में आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए। इसी तरीके से कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग अगर आपने की है तो इसमें आपका एक्सपीरियंस क्या-क्या आपको आना चाहिए, ठीक है, सिविल के लिए क्या-क्या आना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर इन्होंने दी हैं। इसके अलावा यहाँ पर देखिए एप्लीकेशन फ़ीस आपकी क्या रहने वाली है इन पोस्टों के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो देखिए general EWS and OBC candidates के लिए यहाँ पे चार सौ बहत्तर रुपये यानी फोर सेवेंटी टू रुपीज़ यहाँ पे फ़ीस के तौर पर रखी गई है। और यहाँ पे trainee engineer की पोस्ट के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो general EWS and OBC candidates are required to remit an amount of one seventy seven rupees यहाँ पे आपको पे करने हैं, जिसमें से वन फिफ्टी आपको एप्लीकेशन फ़ीस लगेगी और प्लस एटीन परसेंट यहाँ पे जीएसटी के तौर पे लिया जाएगा, जो कि वन सेवेंटी सेवन इन्होंने यहाँ पे बताया है। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हैं, कुछ और इंपॉर्टेंट देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स टू बी अपलोड, यानी कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने हैं। तो टेंथ की, टेंथ, टेंथ की मार्क्स कार्ड आपको अपलोड करना है, या फिर any other valid document and proof of date of birth के लिए कोई भी अदर डॉक्यूमेंट भी यहाँ पे आप अपलोड कर सकते हैं। अगर टेंथ की मार्कशीट है तो उसको आप अप्लाई कीजिए। इसके अलावा नंबर, नंबर सेकंड यहाँ पे बीएससी इंजीनियरिंग, बी बीटेक इंजीनियरिंग जो भी आपने किया हुआ है तो वो आप, वो आपको यहाँ पे अपलोड करना है और उसमें क्लियरली सारी चीज़ें मेंशन होनी चाहिए, साफ दिखाई देना चाहिए। ऑल सेमेस्टर मार्क्स कार्ड और कंसोलिडेटेड मार्क्स कार्ड, ऑल सेमेस्टर के मार्क्स कार्ड आपको यहाँ पे अपलोड करने हैं। C G P A conversion documents wherever applicable अगर आपका है तो यहाँ पे आप उसको भी यहाँ पे अपलोड कर लीजिए। इसके अलावा कास्ट सर्टिफिकेट वगैरह ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे अपलोड करनी है, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पे देखिए उन्होंने क्या कहा है कि इंश्योरेंस कवरेज आपका दो लाख का हो जाएगा for medical cover and rupees five lakh हो जाएगा फॉर लाइफ कवर आपका इसमें। And shall be obtained by concerned engineer at the time of join and copy of the shall be submitted to HR. तो ये आपको क्या करना है, एचआर को सबमिट करनी है।
तो दोस्तों आई होप कि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी होंगी। तो इस सब पीडीएफ को आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। Candidates shortlisted by the written test, interview and final selection will be made available on BEL website. तो अगर आप शॉर्टलिस्ट होते हैं रिटन टेस्ट के लिए, इंटरव्यू के लिए, तो आपको यहाँ पे and final selections will be made available on, तो ये आपको वेबसाइट पे यहाँ पे अवेलेबल हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए लास्ट डेट दी है कि आप कब तक यहाँ पे इन, इन पोस्टों के लिए यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो सताईस दस दो हज़ार बाईस आपकी लास्ट डेट रहने वाली है। और इसके अलावा इन्होंने कहा है कि अगर आपकी कोई भी यहाँ पे फर्दर डिटेल्स, अ, चाहते हैं, कुछ भी पूछना चाहते हैं, तो please feel free to contact us. यहाँ पे इस ईमेल पर आप इनको कांटेक्ट कर सकते हैं और दिए गए नंबर पर इनको कॉल भी कर सकते हैं। सो आई होप दोस्तों कि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी होंगी। So thank you very much.